हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट का यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है निकेत शाह। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं हमारे जो मेन बोर्ड रहता है यानी कि switch board रहता है उसके कनेक्शंस के बारे में। तो आज आपके दो मेजर क्वेश्चनों का जवाब देने वाला हूँ। एक, क्या ये कनेक्शन ठीक है जो आपको ये बोर्ड जो आपको नज़र आ रहा है उसमें जितने भी कनेक्शंस प्रॉपर लगाए हैं या नहीं है, या उसमें कुछ गड़बड़ है, ये सबसे पहले आपको मुझे बताना है। दूसरा, ये जो कनेक्शन टाइप रहता है यानी कि हमारे घर के जो switch board रहता है वो Series में रहेगा या parallel में रहता है। चलिए फटाफट से अगर आपको मालूम है जवाब तो इस वीडियो को पॉज कीजिए और नीचे लिखे कमेंट में कि ये जवाब है। अगर नहीं मालूम है तो पूरा वीडियो एंड तक देखेगा और याद रखें कि पसंद आएगा वीडियो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो को, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं, क्या ये कनेक्शन ठीक है। यानी कि होता क्या है कि हमारे घर के जो बोर्ड रहता है, बराबर है, अलग-अलग किस्म के स्विच बोर्ड्स रहता है, ये switch board के जो कनेक्शन रहता है वो कैसे होता है वो पहले समझना है हमें। ये समझने के लिए हम लोग शुरुआत एकदम शुरुआत से करेंगे। शुरुआत यानी कि पावर जनरेशन से करेंगे, यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से जो हमें पावर सप्लाई मिलता है हमारे घर पे वो कहाँ से आता है, वो किस प्रकार से आता है और फिर हमारे घर से कैसे आता है, फिर हमारे switch board तक कैसे पहुंचता है। हम लोग एकदम डिटेल में ये वीडियो को देखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये आपको नज़र आ रहा है, ये पावर प्लांट है। पावर प्लांट समझो हाइड्रोलिक रहेगा या कोल रहेगा या न्यूक्लियर रहेगा, कुछ भी हो सकता है। ये गवर्नमेंट के जनरली आमतौर पे पावर प्लांट रहता है, लेकिन कुछ कंपनियां भी है प्राइवेट कंपनीज जो पावर बनाने का काम करती है। आमतौर पे आपने देखा रहेगा पहाड़ी इलाकों में एक डैम बना हुआ रहता है और डैम की मदद से वो लोग बिजली पैदा करते हैं, करेक्ट। तो वो हो गया पावर प्लांट। पावर प्लांट क्या करता है कि उस जो बिजली बनाते हैं वो लोग, वो लोग एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर रहता है। स्टेप अप क्यों लगाया जाता है? क्योंकि उस बिजली को बहुत ज़्यादा मात्रा में वोल्टेज को बढ़ा के फिर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, यानी कि भेजा जाता है लॉन्ग डिस्टेंस पे। अभी जैसे कि मैं समझो रहता हूँ मुंबई में, करेक्ट, और बिजली बनती है नासिक से आगे, तो बहुत ज़्यादा किलोमीटर दूर है, करेक्ट, मतलब लगभग 100 किलोमीटर दूर है। तो वहाँ से बिजली को यहाँ तक लाने के लिए वोल्टेज ज़्यादा देना पड़ता है, तो इसलिए स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाया जाता है। फिर आपने इस टाइप के टावर्स देखे रहेंगे, उस टावर की मदद से कहीं कहीं पे ट्रांसमिशन स्टेशन रहता है। अभी जैसे कि मेरे शहर के बाजू में ही, मतलब एंट्रेंस में एक बड़ा सा यूनिट है, मतलब जो एम एस ई बी का यूनिट है, जहाँ पे ट्रांसमिशन सब स्टेशंस बनाया रहता है। यानी कि जो बड़े पैमाने पे जो बिजली यहाँ से जो जनरेट होके डिस्ट्रीब्यूट होती है वो सबसे पहले यहाँ पे आती है। ये क्या करता है ये सब स्टेशन कि उस वो हर एक एरिया में डिस्ट्रीब्यूट करता है। मान लो कि मैं रहता हूँ कल्याण में, तो उल्हासनगर, बदलापुर, वहाँ तक ये डिस्ट्रीब्यूशन करने का काम ट्रांसमिशन सब स्टेशन का रहता है। ये सब स्टेशन क्या करता है, हर एक एरिया में एक ट्रांसफार्मर लगे हुए रहता है। आपके मेक श्योर कि आप जहाँ पे रहते हो उसके आजू बाजू में उस एरिया में कहीं ना कहीं आपको एक ट्रांसफार्मर नज़र आया रहेगा, उसको हम लोग बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, ओके। तो उस ट्रांसफार्मर की मदद से हमारे घर में बिजली आती है। इसको और थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं कि ये, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन जो रहता है ये एक्चुअल में ये कैसा रहता है कि ट्रांसमिशन स्टेशन उसके बाद में डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन, उसके बाद में जो एरिया वाइज जो ट्रांसफार्मर रहता है वो रहता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैंने डायरेक्टली बता दिया कि ट्रांसमिशन से डायरेक्ट ट्रांसफार्मर और फिर हमारे घर पे आती है बिजली। तो हम ये एज्यूम करते हैं कि हमारे एरिया में जो लगा हुआ रहता है ट्रांसफार्मर कुछ इस प्रकार से रहता है। अगर आप ध्यान से देखोगे उसके ऊपर की तरफ आपको तीन पोल्स नज़र आएंगे, क्योंकि हमारे एरिया में जो बड़े बड़े जो ट्रांसफार्मर लगाए रहते हैं आमतौर पे ये थ्री फेज़ रहता है। आमतौर पे नहीं, 99.99% थ्री फेज़ ही रहता है। तीन बड़े बड़े फेजेस का वायर उसके अंदर कनेक्ट होता है। आउटपुट में वो देखोगे तो चार वायर बाहर निकलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन वायर है और यहाँ पे आउटपुट में आपको चार वायर नज़र आ रहे हैं। एक रहेगा ब्लू, येलो, रेड और एक ब्लैक वायर रहता है। ये ब्लैक वायर रहता है जनरली न्यूट्रल रहता है और ये तीनों के तीनों फेज वायर रहता है। अभी होता क्या है, ये तीनों के तीनों फेज वायर हमारी बिल्डिंग या जो भी एरिया रहता है, आमतौर पे बिल्डिंग के साइड में ये सभी वायर्स एक साथ में एक बड़े केबल के सहारे लाया जाता है। करेक्ट? इतना समझ में आया? इतना होने के बाद इन केबल्स के ज़रिए हमारे बिल्डिंग में क्या होता है, ये जो तीन फेज़ है उसको इक्वल फॉर्म में डिवाइड किया जाता है। मान लो कि रेड का जो ये समझो ब्लू है, तो ब्लू ऊपर वाले जो फ्लोर्स में रहते हैं लोग, उनको ब्लू वायर से कनेक्शन दिया गया है, उसके बाद में रेड वाले वायर से, उसके बाद में येलो वाले वायर से, इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है ये तीनों फेज़ के वायर्स को। समझ में आ रही बात? और न्यूट्रल सभी के लिए कॉमन रहता है, क्योंकि फेज़ है तो न्यूट्रल होना ज़रूरी है, इसके लिए न्यूट्रल जो वायर रहता है एक ही रहता है कॉमन, जिसका सभी बिल्डिंग का जो न्यूट्रल रहता है वो एक साथ में यहाँ पे से जोड़ा हुआ रहता है। तो ये तीन फेज़ है और ये न्यूट्रल वायर है। इतना समझ में आया, फेज़ और न्यूट्रल? ओके, यहाँ पे हमारा 99% काम हो गया। लेकिन अभी हमें क्या जानना है कि भाई हमारे घर का वायरिंग कैसे होगा। तो होता क्या है कि तीनों जो फेज़ आए हुए हैं न्यूट्रल के साथ में, वो हमारे घर के हिसाब से एक आ, क्या बोलते हैं उसको, एनर्जी मीटर के ज़रिए डिस्ट्रीब्यूट होता है। होता क्या है, अभी मान लो कि हमारे बिल्डिंग का मीटर है, उसमें तीन फेज़ का वायर आया हुआ है। एक देखो यहाँ पे से इन आया है और यहाँ से आउट गया है। आप देख सकते हैं ये इन वाला वायर है, ये आउट है। येलो का इन है, येलो का आउट है, ब्लू का इन है, ब्लू का आउट है, करेक्ट। और फिर न्यूट्रल का इन है और न्यूट्रल का आउट है। ये ट्रांसफार्मर की यहाँ से आया है यहाँ पे, और यहाँ से हमारे बिल्डिंग में अलग अलग फॉर्म पे डिस्ट्रीब्यूट होता है, करेक्ट। आप देख सकते हैं कि रेड वाला वायर यहाँ इस मीटर में गया है और इस मीटर में गया है। येलो वाला फेज़ है वो इधर गया है और इधर गया है, ब्लू वाला फेज़ है वो इधर गया है, इधर गया है, और न्यूट्रल सब में कॉमन है, करेक्ट। तो इस प्रकार से हमारे बिल्डिंग के मीटर्स के ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन होता है। मैंने आपको बताया था कि इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होता है तीनों फेज़ का, तो यहाँ पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया गया। अभी मान लो कि ये हमारे घर का मीटर है, मान लो, ठीक है। इस घर के मीटर से मतलब आप देख सकते हैं यहाँ से ये इन है, ये न्यूट्रल का इन है, ये फेज़ का इन है, और ये दोनों जो पॉइंट आपको नज़र आ रहे हैं ये दोनों आउट है। यहाँ से आप देख सकते हैं रेड वायर इधर आया है, ब्लैक वायर इधर आया है, और यहाँ से जो आता है हमारे घर में आता है वायर, हमारे घर में इस मीटर के ज़रिए हमारे घर पे वायर आएगा।
अभी हमें देखना है कि घर पे अंदर वायर आने के बाद हमारे switch board में कनेक्शंस कैसे आते हैं, क्योंकि हमें तो अल्टीमेटली switch board का कनेक्शन जाना है ना, करेक्ट। तो ये देखने से पहले मैं जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में भी कई सारे कोर्सेज चालू कर दिए, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स है, electrical है, electrical में सोलार है, मोटर रिवाइंडिंग है, Wireman है, होम appliances रिपेयरिंग है, मोबाइल रिपेयरिंग है, लैपटॉप रिपेयरिंग है, ऐसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज हम लोग ने चालू कर दिए। ये कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining न्यू नाम का। ये हमारा नया ऐप है। याद रखिए पहले हमारा ऐप था PlusPointTraining, अभी PlusPointTraining नाम का नया ऐप है। आगे ब्रैकेट में आपको न्यू लिखा हुआ रहेगा, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं सारी जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा देता हूँ। ओके, तो ऑनलाइन कोर्सेज करिए, उसमें बहुत अच्छी एकदम डिटेल में जानकारी है। तो अभी चले बढ़ते हैं आगे की तरफ। अभी जैसे कि मैंने बताया कि दो लाइन आई हुई है, एक फेस की, और यहाँ से आउटपुट हमें एक एमसीबी के ज़रिए हमारे घर पे आया हुआ है। यहाँ से हमारे घर पे वायर आया हुआ है। हमारे घर के वायर आने के बाद ये मेन लाइन हमारे घर में आ गई। ये मान लो हमारा घर है, इसमें हमारा मेन डीपी रहता है। ये मेन डीपी जो रहता है, जो हमारा मेन बॉक्स या आ, जिसको हम बोल सकते हैं वहाँ पे फ्यूज़ वगैरह लगे हुए रहता है। आजकल तो एमसीबी ज़्यादातर लगाता है, फ्यूज़ वगैरह आजकल कोई लगाता नहीं है, ठीक है। यहाँ से क्या होता है कि हमारे अलग अलग रूम्स हैं, मान लो कि टू बी एच के या थ्री बी एच के है आपका, करेक्ट। तो हर एक रूम में एक एक वायर्स, मतलब न्यूट्रल और फेज वायर का कनेक्शन जाता है। ये देखिए, ये एक रूम में गया इधर, ये दूसरे रूम में गया इधर, ये तीसरे रूम में गया इधर, ये चौथे रूम में गया इधर। एसी के लिए भी अलग से वायर हमारे डीपी के ज़रिए ही जा रहा है। मेन लाइन से दो ही वायर आए हुए हैं, फिर इधर से डिस्ट्रीब्यूट होके इधर गए हैं, ठीक है। हमें तो जानना है ये कनेक्शन जो बोर्ड का रहता है, switch board का, वो कैसे रहता है। लेकिन ये मैंने समझाया कि भाई हमारे switch board तक मेन वायर आता कैसे है, करेक्ट। चले अभी उसके अंदर जाने की कोशिश करते हैं। तो मेन लाइन आ गया हमारे switch board में। switch board में होता है क्या है, जो फेज लाइन रहता है वो फेज लाइन इक्वली आप देख सकते हैं हर एक स्विच को मिला हुआ है, करेक्ट। और जो न्यूट्रल लाइन है वो सभी के लिए कॉमन मिक्स कर दिया जाता है, जैसे कि ये पंखे का न्यूट्रल लाइन होगा, ये दोनों बल्ब का न्यूट्रल लाइन होगा। इसके अलावा यहाँ पे स्विच सॉकेट है, आप देख सकते हैं ये स्विच है और उसका सॉकेट है। तो यहाँ पे जो फेज़ लाइन आया हुआ है वो फेज़ लाइन यहाँ से इस सॉकेट के अंदर जाता है। साथ ही साथ न्यूट्रल लाइन जो रहता है वो भी एक जाता है, क्योंकि एक रहता है न्यूट्रल तभी जाएगा एक फेज़। हालांकि ये जो है फेज़ एक साइड है, एक साइड न्यूट्रल है, ये गलती से रेड कलर हो गया, वो ब्लैक कलर ही है, ठीक है। तो इस तरह से ये, ये दोनों एक साथ में जुड़े हुए, और ये दोनों, ये तीन स्विच आपको अलग से नजर आएगी, एक पंखे के लिए और दो अलग अलग बल्ब्स के लिए, करेक्ट। इस प्रकार से हमारे घर का जो बोर्ड रहता है, switch board रहता है, वायरिंग रहता है। चलो और डिटेल में थोड़ा जाता है इसके अंदर।
अर्थिंग के साथ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मान लो कि न्यूट्रल वायर सभी में कॉमन गया है। अभी आप देख सकते हैं ये सॉकेट है, यहाँ पे ये बल्ब है, ये बल्ब है और ये फैन, सभी में कॉमन गया न्यूट्रल वायर। फेज वायर की बात करें तो जनरली अगर फ्यूज़ रहेगा तो फ्यूज़ के ज़रिए फेज़ वायर जाता है आगे और फेज़ वायर जाएगा तीनों जितने भी स्विचेस रहेंगे उस स्विचेस को एक तरफ से फेज़ वायर के साथ में ज्वाइन कर दिया जाता है। इसी प्रकार से जो फ्यूज़ फेज़ वायर जो रहता है वो फिर आगे स्विच के दूसरी एंड से बाहर निकलेगा, जैसे कि सॉकेट की तरफ आ गया, ये बल्ब की तरफ आ गया और ये हमारा रेगुलेटर की तरफ आ गया। अभी देखिए रेगुलेटर में क्या रहता है कि दोनों साइड फेज़ रहता है, जैसे फ्यूज़ में उसी प्रकार से, तो ये रेगुलेटर में जाएगा और इधर से फिर बाहर निकल के पंखे की तरफ जाएगा, तभी जाके वो रेगुलेटर के जरिए पंखा जो है अपना स्पीड नियंत्रित कर सकता है। और अर्थिंग रहेगा तो जनरली आमतौर पे सॉकेट के ऊपर अर्थिंग को लगाया जाता है, क्योंकि स्विचेस में अर्थिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसलिए सॉकेट में उसको लगाया जाता है। करेक्ट, इतना कनेक्शन समझना है। इसको बोर्ड के जरिए समझने की कोशिश करते हैं तो कुछ इस प्रकार से है। मान लो कि हमारा जो मीटर बॉक्स है उसमें से इनपुट है हमारे ये मीटर के बाजू में जो एमसीबी है, और ये हमारे घर का मेन डीपी है, ठीक है। मेन डीपी से आया, ये देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक प्रकार की आ, क्या बोल सकते हैं हम लोग उसको, फ्यूज़ है या इंडिकेटर लाइट है, ओके। तो फेज़ वायर जो है आप देख सकते हैं फेज़ वायर यहाँ पे गया और इधर से फिर होते हुए हर एक स्विच में फेज़ वायर चला गया है। और न्यूट्रल वायर जो रहता है वो इस सॉकेट में, इस सॉकेट से ये इंडिकेटर के अंदर या फ्यूज़ के जैसे दिख रहा है आपको उसके अंदर, उसके बाद लाइट और पंखे, करेक्ट। और स्विचेस का कनेक्शन आप ध्यान से देखोगे तो ये फेज़ फेज़ है जहाँ से इसको मिला हुआ है, ये रेगुलेटर के साथ में फ़ैन को लगा है, इसलिए कैसा है कि फेज़ जो लाइन यहाँ पे आया ये फेज़ लाइन रेगुलेटर में जाएगा और रेगुलेटर का दूसरी तरफ से एंड जाएगा पंखे के अंदर, करेक्ट। और स्विच सॉकेट रहेगा तो कैसा होगा कि फेज़ लाइन आया है, इधर से एक सॉकेट में जाएगा और उसको न्यूट्रल भी दिया जाएगा, तभी ये स्विच सॉकेट काम करता है। समझ में आ रही है बात? बहुत ही सिंपल ढंग से मैंने आपको बताने की कोशिश की है। अभी आपको लास्ट बार एक बार पूरा डायग्राम बता देता हूँ एक स्विच सॉकेट के जरिए। न्यूट्रल और फेज का वायर है। न्यूट्रल वायर जनरली आमतौर पे डायरेक्टली हर एक कंपोनेंट्स को या इक्विपमेंट्स को लगाए जाते हैं। स्विच सॉकेट के लिए अलग से न्यूट्रल वायर रहता है, करेक्ट। फेज वायर की बात करूँ तो फ्यूज से होते हुए हमारे स्विच सॉकेट के ऊपर, फिर स्विचेस के ऊपर और स्विचेस के दूसरी एंड से हमारे कंपोनेंट्स के ऊपर, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो बोर्ड का कनेक्शन रहता है वो होता है। समझ में आ गया बोर्ड का कनेक्शन कैसे होता है हमारे, मतलब switch board का जो कनेक्शन रहता है वो किस प्रकार से होता है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक सॉकेट को एकदम ध्यान से एकदम डिटेल में देखें, मैं बता रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे अर्थिंग के साथ में अर्थिंग जो है केवल स्विच सॉकेट के ऊपर ही लगता है, यहाँ पे नहीं है। आप देख सकते हैं न्यूट्रल की लाइन है वो तो डायरेक्टली गई हुई है एक स्विच सॉकेट के ऊपर और बाकी जो है कंपोनेंट्स के ऊपर। फेज लाइन जो है वो इस वायर से होते हुए इस स्विच सॉकेट में जा रही है, इसके बाद रेगुलेटर के जरिए पंखे की तरफ जा रहा है। ये देखो स्विच के गया, स्विच से रेगुलेटर, रेगुलेटर से पंखा, और ये स्विचेस के जरिए हमारे जो कंपोनेंट्स है उसके साथ में, ठीक है, क्लियर है। और ये एमसीबी।
लेकिन हमारा जो अर्थिंग है वो केवल और केवल खाली सॉकेट के ऊपर आता है, बाकी कोई स्विचेस को ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो I think दोस्तों ये क्लियर हो गया आपको कि ये स्विच सॉकेट में कनेक्शंस कैसे लगाया जाता है। अभी आपके दिमाग में और एक क्वेश्चन आता रहेगा सर आपने ये कनेक्शन तो मुझे समझ में आ गया, लेकिन ये Series है या parallel है, वो कौन से प्रकार के कनेक्शंस है? तो दोस्तों इसका जो सवाल का जवाब आपको खुद को ढूंढना है और इस वीडियो के नीचे कमेंट में लिखना है। नहीं समझ में आता तो छोड़ दीजिए, मैं आपको दूसरे वीडियो में, अगले आने वाले वीडियो में इसका जवाब हंड्रेड परसेंट ज़रूर से देने का कोशिश करूँगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening दोस्तों। अगर ऑनलाइन कोर्सेज करने तो याद रखें हमारा ऐप है PlusPointTraining नाम का, जो कि ब्रैकेट में न्यू लिखा रहेगा, ये हमारा नया ऐप है और मैंने आपको ऑलरेडी मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया, इस पर आप मुझे हाई का मैसेज डाल सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप मुझे व्हाट्सअप पे डिटेल भेजने की कोशिश, मतलब डालिए कि मुझे डिटेल चाहिए, तो मैं पूरी डिटेल आपको ऑनलाइन कोर्सेज की दे दूंगा। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। याद रखिए वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। वीडियो को कमेंट में ज़रूर लिखिए कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आप नए चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोज़ आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.